हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं आपको शेयर करना चाहूंगा तीन बेसिक रीजन्स क्यों हमारे को योगा करना चाहिए सबसे पहला रीजन तो आप लोगोंने सुना ही होगा कि योगा करने से ऐसा बोलते हैं कि आपके बोड़ी के अंदर जो flexibility है वो और बढ़ जाती है मैं आपको बताना चाहूंगा ना की सिरफ body level में बलकि आपके mental level पे भी आपकी flexibility बढ़ जाती है आपके साथ अगर कोई ही खुशी से बात करें तो आप खुश रहना बहुत एजी है लेकिन आपको अगर कोई बार बार तंग करता रहे तब भी आप खुशी से उसको रिस्पॉंड करें ऐसा बहुत कम होता है तो ऐसा बोलते हैं योगा करने से सिरफ बौडी में जड़ें के लिए फिर्स्ट सेकेंड रिजं कहते हैं आपने देखा ही होगा आपके घर में अगर कोई बाइक होगा या कोई कार होगा एवरी त्री मंथ में या ईवरी सिक्समें आपको उसको सर्विशिंग के लिए बेजना पड़ता है तो यह जो हमारा body है, यह जो हमारा शरीर है, यह भी एक machinery है दोस्तो, इसका भी servicing करना time to time बहुत जरूरी है हमारे को, तो योगा करने से हमार, हम यह जो body है, इसके जितने parts हैं, इसका भी servicing कर सकते हैं, चाहे वो आपका spine हो, चाहे वो आपका knees हो, चाहे वो आपका shoulders हो, हर ए इसरा और आखरी रीजन जो मैं बताना चाहूंगा आपको, कहते हैं skill in action is yoga. योगा करने से हमारी बहुत सरी योगेताइं बढ़ती हैं, हम बहुत skillful हो जाते हैं life में, आपने देखा होगा हम इतने सारे काम करते हैं अपने जीवन में और बहुत hard work करते हैं बहुत बार किसी काम के लिए, तो ऐसा बोलते हैं हमारे को आजकल hard work नहीं करना चाहिए हमारे क स्मार्ट वर्ग करना चाहिए हमारे को और स्किल्फुल होना चाहूंगा कि योगा करने से आप और स्किल्फुल हो सकते हैं तो आपके पास जो भी आर्ट ओफ लिविंग योगा लेवल बन का प्रोग्राम हो रहा है जरूर जाहिए और उसको अनुभव करिये वहाँ पर आप आपको ऐसी कुछ टेक्नीक्स मिलेंगी कैसे आप अपने जीवन में योगा को उतार सकते हैं नमस्त्राइब